नमस्कार, मैं हूं देवनाथ, आप देख रहे हैं Chai Par Charcha. देखिए, haryana का जो चुनावी मिजाज है उसको भांपने के लिए हम लगातार haryana के तमाम इलाकों में जा रहे हैं और इस समय हम हैं भिवानी। भिवानी एक ऐसा इलाका जो बहुत बड़ा तो नहीं है, लेकिन हाँ, यहाँ पर अगर चुनावी सरगर्मी की बात करें तो चारों तरफ लोग दिख जाते हैं चुनाव पर चर्चा करते हुए। और चाय पर जब चर्चा होती है तो उसका अलग अंदाज है। यहाँ पर भी चाय की दुकान है, चाय लोग पी रहे हैं, बगल में ही चाय की दुकान वहां से भी, भी आई है। चूंकि रास्ता सकरा है इसलिए हमने यहाँ पर शो कर रहे हैं। लेकिन देखिए, जरा समझिए कि शहरों के अलावा थोड़े सा हट करके भी अगर कोई चर्चा कर रहा है चुनाव की तो उसका रंग क्या है, उस रंग को यहाँ देखेंगे और समझेंगे। इसके पहले मैं बताऊं यहाँ की भारतीय जनता पार्टी के जो प्रत्याशी है लगातार यहाँ से जीतते रहे, इस बार भी उनको टिकट मिला है। लेकिन ये तस्वीर देखिए जहाँ बहुत सारे लोग हैं, यानी दो पीढ़ी है, दो पीढ़ी है, एक बुजुर्गों के लोग हैं, यहाँ बुजुर्ग बैठे हुए हैं और वो भी उनसे भी चर्चा करेंगे, और जो नई पीढ़ी है उससे भी भिवानी की राजनीति की बात करेंगे, haryana की राजनीति की बात करेंगे। और ये रंग लोकतंत्र का रंग है। और ये देखिए, ये शिक्षा मार्ग है। शिक्षा मार्ग इसलिए कि इस मार्ग पर बहुत सारे स्कूल हैं। ये बहुत अच्छी तस्वीर है। अगर स्कूल होते हैं इसका मतलब ये होता है कि बच्चे पढ़ेंगे, लिखेंगे और देश का नाम रोशन करेंगे। और ये भी एक एक तस्वीर मैं कहूंगा अपने कैमरामैन से दिखाएंगे, सत्तावन भिवान भिवानी विधानसभा क्षेत्र, मतदान संख्या सौ। मतलब आप समझिए सारे रंग है इस, इस तस्वीर में। और ये देखिए, चाय पी रहे हैं लोग, चर्चा करते हैं। सबसे पहले आप जरा खड़े हो जाइए, ये बताइए माहौल क्या है यहाँ?
माहौल बहुत अच्छा है जी इलेक्शन का बिल्कुल, और सब अपने बढ़ चढ़ कर भाग लेंगे उत्सव में। ये इलेक्शन का उत्सव पाँच साल में एक बार आता है, इसके लिए सब अपने उत्साह है।
उत्साह है तो क्या है, मतलब ये बताइए यहाँ पर किसकी हवा है, किसकी लहर है?
लहर तो BJP की है सर।
क्यों?
क्योंकि ओबीसी समाज से हमारे नायब सिंह सैनी जी हैं, उनके लिए सपोर्ट करेंगे, BJP की लहर है।
मतलब आप ये कह रहे हैं सैनी का असर दिख रहा है, जो मुख्यमंत्री बदला है भारतीय जनता पार्टी ने, उसका असर दिख रहा है।
पंद्रह हाँ जी, साफ साफ असर है नायब सिंह सैनी का।
हाँ,
और हमारे कैंडिडेट है जो पंद्रह साल से लगातार घनश्याम सराफ जी बन रहे हैं, अब की बार भी उन्हीं का है, चौथी बार विधायक बनेंगे।
Congress वाले कह रहे हैं कि यहाँ पर तो एंटी इनकम्बेंसी है, सरकार के खिलाफ गुस्सा है, इस बार वापस नहीं आ पाएगी BJP.
Congress को तो कैंडिडेट नहीं मिला टिकट देने के लिए इधर,
कौन लड़ रहा है?
सी I P M का है कैंडिडेट ओम प्रकाश कामरेड जी, उनको उनके कोटे में गई है ये टिकट।
ये भी बहुत महत्वपूर्ण है जो ये चर्चा कर रहे हैं कि Congress एक ऐसी सीट है यहाँ पर जिसमें माकपा को उन्होंने समर्थन दिया है, यानी Congress नहीं लड़ रही है, उनके समर्थित माकपा का प्रत्याशी लड़ रहा है। उसकी क्या होगी उसके बारे में बात करेंगे। जरा आप खड़े हो जाइए, ये बताइए, सुबह सुबह का माहौल है, सच बोलिएगा, माहौल किसका है, कैसा है?
भिवानी सीट की अगर बात करें पर्टिकुलर तो घनश्याम सराफ जो तीन बार के एमएलए हैं, अब की बार चौथी बार उनको टिकट दिया गया है। और उनका एक प्लस पॉइंट ये भी हो गया कि माकपा को समर्थन दिया गया है, जबकि माकपा का यहाँ कोई जनाधार है नहीं। और कोई भी अगर Congress का दावेदार है जो टिकट पिछले 10-20 साल से काम कर रहा है, अगर उसको टिकट नहीं मिली तो शायद वोट कन्वर्ट नहीं हो पाएगा Congress का माकपा की तरफ। ये बड़ा सबसे बड़ा फैक्टर है।
मतलब आप फिर से कह रहे हैं कि BJP एक बार फिर से यहाँ।
भिवानी की पर्टिकुलर की बात करें तो BJP का एक तरफा माहौल है और घनश्याम सराफ जी शायद चौथी बार विजयी होंगे यहाँ से।
काम क्या किया है बता दीजिए, काम कुछ हुआ है?
काम तो देखो चलता रहता है, काम हुआ भी है और नहीं भी हुआ है। जब तीन बार पंद्रह साल से अगर एक एमएलए उसके ऑटोमेटिक एंटी इनकम्बेंसी हो जाती है, लेकिन वो इतनी नहीं है कि ये सीट हार जाए।
ठीक है, ठीक है, कुछ और लोगों से बात करेंगे। आप जरा खड़े हो जाइए, आप थोड़े युवा हैं। तस्वीर क्या दिखाई दे रही है, किसकी सरकार?
BJP है जी।
क्यों भैया?
BJP के अलावा कोई अल्टरनेट ऑप्शन है नहीं अच्छा, क्योंकि वो एक जाति विशेष को लेकर चलते हैं। और BJP नहीं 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 नहीं, Congress वाले, बिल्कुल बिल्कुल।
BJP वाले, Congress वाले?
BJP जो है जी, इसमें आप ये प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि अगला सीएम कौन होगा, कुर्सी का दावेदार कौन होगा। इन्होंने सबको मौका दिया है, जिसकी जितनी संख्या उसी के आधार पर उसको भागीदारी।
अरे मुख्यमंत्री बदलना पड़ गया इनको। बताइए, मनोहर लाल खट्टर को सुबह मोदी जी ने हाथ रखा, शाम तक कुर्सी चली गई।
यही तो इनकी खासियत है जी, मुख्यमंत्री बदल दिया, ये एक चेहरे को पकड़ के नहीं चलते, भैया मैं तो इसी के पीछे चलना है, यही पार्टी को आगे लेके चलेगा। इनको ये हर एक को मौका देते हैं, वो बीसी से भी हो सकता है, एससी से हो सकता है, जनरल से हो सकता है, कोई प्रिडिक्शन नहीं इसमें, एक जाति विशेष को लेके आगे नहीं चलती BJP.
अच्छा ठीक है, आएंगे आपके पास, लेकिन कुछ और लोगों से बात करने की कोशिश करते हैं। ये बताओ भैया, थोड़ा सा अपना ये ये तुम आओ जरा आगे आओ, किसको वोट दे?
मैं तो जी BJP को वोट दूंगा।
क्यों?
शुरू से ही अच्छा काम कर रही है। रांडुआ की पेंशन बंद दी, पाँच किलो गेहूं दे है और भला करा है, रोड के खड्डे बंद करवा दिए।
अच्छा, तो अच्छा,
हाँ जी, बहुत बढ़िया काम कर रही है। मैं BJP का खास हूँ, मेरे घर के खास है, मेरे मोहल्ले वाले खास है।
अच्छा,
वैसे नाम किसी का लेंगे लेकिन वोट देंगे BJP को।
क्या करते हो आप?
मैं जी मजदूरी करता हूँ, मजदूर आदमी हूँ।
अरे तो मजदूर की करते रहोगे कब तक? सरकार ने कुछ किया? दस साल सरकार रही,
अभी मैं तो फिफ्टी सेवन का हो गया हूँ। अभी क्या नौकरी करूँगा, अभी क्या मजदूरी करनी पड़ेगी, बेटे खाऊंगा, पोता पोती खिलाऊंगा, ऐसा करूँगा।
मतलब सरकार BJP की।
सरकार BJP की आएगी।
अरे ताऊ से बात करते हैं, एक मिनट आ जाओ जरा, उठ जाना। ये बताओ आप, लठ में दम है?
लठ में दम है, पाँव में दम नहीं है। और ठीक है, सब सरकार BJP की बनेगी यहाँ पर तो।
आप भी BJP BJP क्यों?
बिल्कुल जी, काम तो कोई करता ही नहीं, चाहे BJP आओ चाहे Congress आओ,
काम कोई करता नहीं फिर भी वोट BJP को।
आओगी BJP है।
क्यों, ऐसा क्या वजह है बताइए?
बस वजह यही है कि बेचारा शुद्ध आदमी है वो, कुछ भी कोई कहे उल्टा नहीं बोलता है वो, शरीफ आदमी है ये।
कौन शरीफ आदमी है? मोदी जी?
सराफ, घनश्याम सराफ, शरीफ शरीफ आदमी है, उसको चाहे चाहे कोई गाड़ दिया हो तो भी उल्टा नहीं बोलेगा वो।
घनश्याम सराफ। अच्छा, अब ये बताओ कि कुछ काम वाम होगा कि नहीं होगा, ऐसे कैसे चलेगा काम?
हाँ, काम तो करता है कोई नहीं, कोई भी यहाँ पर कोई भी नहीं।
कोई भी नहीं।
हम सत्तर बहत्तर साल के हो गए, एक बंसीलाल ने काम किया था, ये सड़कें नलके बिजली उसने किया था।
क्या काम किया था?
हाँ, पूरा haryana में, बाकी काम नहीं हुआ। और सबसे बढ़िया हमारा तो यही सब बढ़िया एम एल ए है, कुछ भी कुछ कोई आओ कोई बोला हो उल्टा नहीं बोलता हो।
बाबू जी ये बताओ, आप काफी समय से हो राजनीति में, मतलब कुछ बदलाव आया है दस सालों में कि नहीं आया है? पहले तो Congress, क्या बदलाव आया?
बदलाव बदलाव है जी, हमारे बच्चे थोड़े पढ़ लिख के कुछ नौकरी लगे हैं, और पहले हमारे बच्चे नौकरी नहीं लगा करते, Congress आदमी कोई लगाए नहीं। क्यों? हमारे बच्चे पढ़ते थे बेचारे, क्या करें, वही कोई गधे लाता था, कोई रेडी लगाओ था, कोई खिंच रेडी नौकरी मिलती नहीं थी। अब हमारे बच्चे घने नहीं तो दस परसेंट तो लगे गए होंगे। हाँ हाँ मिल गए।
मतलब नौकरी मिल रही है, ठीक है। कुछ और लोगों से बात करेंगे। भैया जरा इधर आओ, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सचिन है भाई।
सचिन जी, क्या करते हो आप पहले बताओ?
मेरा ट्रेवल्स का काम है, टूर ट्रेवल्स का।
ट्रेवल्स का काम है।
हाँ जी।
BJP सरकार ठीक काम कर रही है?
BJP की सुनो आप मेरी बात, BJP ने जो हिंदुत्व में किया है ना वो कोई भी नहीं कर सकता, ठीक है। और हम तो हमारी तेरह पर्चियाँ वोट, यानी कि हमारे तेरह घर में मेंबर है ना, तो तेरह वोट है, तेरह वोट BJP को देंगे चाहे कोई भी खड़ा हो।
मतलब कोई काम करे ना करे BJP को ही वोट, ये तो अंधभक्ति है भाई।
BJP को वोट। अंधभक्ति क्यों है यार? अब ये जीना तो सिखा दिया BJP ने, नहीं तो मुस्लिम हो गए तलवे चाटने पड़ते। बताओ ना ना, कौन सा इसी देश के, इसी देश के होते तो भगत सिंह राजगुरु सुखदेव को फांसी तुड़वाता।
ये कौन सी बात है, वो भी इसी देश के हैं। आप ये बताइए, आप खड़े होइए।
नमस्कार।
नमस्कार जी। राजनीति कहाँ जा रही है? देखिए, अब विकास की बात नहीं हो रही है, शिक्षा की बात नहीं हो रही है, रोजगार की बात नहीं हो रही है। लोग कह रहे हैं BJP है तो BJP को देंगे, Congress है तो Congress. काम तो देखना पड़ेगा।
ऐसा सर, मैंने पहली बार ये देखा कि हमारे बच्चे कभी नहीं लगे थे गवर्नमेंट जॉब में, हमारे बच्चे भाजपा सरकार में लगे हैं और बहुत ज़्यादा लगे हैं। जिस बच्चे ने मेहनत की है, पढ़ाई लिखाई की है, तो भाजपा सरकार नहीं लगाई, कभी Congress ने लगाई नहीं लगाया हमारे बच्चों को, कभी इनेलो ने नहीं लगाया हमारे बच्चों को। हमारे बच्चे पहली बार लगे हैं गवर्नमेंट जॉब में, नहीं तो हर बार कास्टिज्म और ये पक्षपात ये देखता ये होता था, सिफारिश चलती थी, पैसा चलता था, पै, पैसा, हाँ, पर्ची खर्ची।
पर्ची खर्ची।
हमारे पास पैसा तो है नहीं, तो हम तो अपने बच्चों को यही कर सकते हैं कि मेहनत करो, पढ़ाई करो, और फिर हम आगे जा सकते हैं। तो भाजपा सरकार ने हमारा मान सम्मान किया, हमारे बच्चों ने पढ़ाई लिखाई की, हमने मेहनत की। हम सभी गरीब तबके से आते हैं, तो हमारे बच्चों को सिर्फ हम पढ़ा सकते हैं और इनको यही बोल सकते हैं कि ईमानदारी से पढ़ाई करो, मेहनत करो, तभी हम आगे जा सकते हैं। हम ना तो हम पैसा दे सकते हैं, ना हम सिफारिश कर सकते। तो हमें तो पहली बार भाजपा सरकार ने सभी बच्चों को नौकरियां मिली है।
नौकरी मिली है, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। लेकिन सवाल Congress उठाती है कि 10 सालों में नौकरियां नहीं मिली, लेकिन BJP की जब भी बात करो वो कहती है नौकरी तो मिलती थी पहले, लेकिन पर्ची और खर्ची का सिस्टम था। तो haryana की राजनीति में जब भी आप चर्चा करेंगे, जब भी बात करेंगे, तो पर्ची खर्ची का एक बड़ा मुद्दा है और ये भी बात होती है। लेकिन आप जरा खड़े हो जाइए, ये बताइए कि भिवानी में, भिवानी की बात करें, अभी प्रदेश की बात कर लेंगे, भिवानी में माहौल क्या है,
देखिए, भिवानी में तो एक तरफा माहौल है अभी भी, एक तरफा BJP आ रही है, क्योंकि ये एक तो स्थानीय हमारे विधायक हैं घनश्याम सराफ जी, उनकी एक छवि।
क्या छवि है?
देखिए, वो एक ईमानदार व्यक्ति हैं और जो भी जाता है बंदा उनके पास उनकी सुनते हैं और काम करते हैं। किसी भी प्रकार का उनका, जैसे और विधायक होते हैं ज़मीनों पे कब्जा करने लग, दबंगई करने लग जाते हैं, मतलब इनका एक ऐसा कुछ नहीं है, साफ छवि के व्यक्ति है, मिलनसार है। एक तो इनकी अपनी छवि, ऊपर से BJP की नीतियाँ।
क्या नीति है भाई?
देखिए नीतियाँ मैं आपको ये बताऊं, आपको ये हम जिस वार्ड में हम खड़े हैं, 2014 से पहले यहाँ चार सरकारी नौकरियाँ थी हमारी, चार, चौदह से पहले, आज़ादी से 2014 तक चार सरकारी नौकरियाँ लगी थी। चौदह से चौबीस तक पच्चीस सरकारी नौकरियाँ बच्चे लग गए बिना पैसे के। मैं बात करूँ, यहाँ गरीब तबके के रहने वाले लोग हैं, पिछड़ा वर्ग के लोग हैं, एससी समाज के हमारे साथी।
नौकरी मिली, आप ही करें नौकरी,
नौकरी मिली प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत यहाँ दो सौ उनतालीस
घर बने,
मकान बने हैं,
मिले हैं मकान, जो कहा जाता है मकान, मकान मिले,
पैसे के, बिना पैसे के मिले हैं प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत।
किस योजना के तहत मकान मिले?
तो अब आप ये बताइए, हम वो, हमें तो पता ही नहीं था, आज तक हमने वोट डालते आए थे, हमें तो कुछ पता ही नहीं था। इस वोट डालने से भी हमारी जीवन।
चलो पूछ लेते हैं आवास मिला कि नहीं मिला, एक मिनट में बस पूछ करके फिर उसके बाद ब्रेक। बाबूजी आवास मिला लोगों को,
भाई
घर मिला?
हमारे भाइयों को मिला, हमारे भाइयों को मिला, हमें तो नहीं, हमारे हमारे भाइयों को मिला।
ये जो तस्वीर है एक गलियों की है, चौड़ी सड़कों का नहीं है, क्योंकि सच्ची बात, सही बात यहाँ करना आसान है। और इसीलिए देखिए ये बहुत सारे लोग हैं जिनसे बात करेंगे, थोड़े पीछे आते हैं। आओ आप बताओ, ये रेडियो तो बड़ा जोरदार है, क्या सुनते हो इस रेडियो पे?
भाई गाने सुन लिया, रागनी सुन लिया, फिल्म सुन लिया, जो भी आओ प्रोग्राम इस पर चलता रहा है।
रेडियो
हम्म।
देखिए ये रंग, बाबूजी ये गाना कहाँ, कब, कितना शौक है, कितना सुनते हो?
इससे बहुत टाइम पास होता है हमारा।
हाँ।
हाँ, दिन रात। मैं रात को तकरीबन ग्यारह बजे तक सुनता हूँ इसको।
अच्छा छोड़ो इसको बंद करो। ग्यारह बजे तक रेडियो सुनते हो आप?
हाँ, रात को।
हाँ।
और दिन में जितने समय चलता है सुनता रहता हूँ।
तो गाने ही सुनते हो कि समाचार भी सुनते हो?
समाचार भी सुनते हैं।
अच्छा, क्या चल रहा है haryana में, चल क्या रहा है?
जैसे भी haryana का माहौल ठीक चल रहा है, BJP की सरकार आएगी और दूसरे के कोई आस नहीं है।
क्यों?
क्यों? नीचे से ऊपर तक कोई इंसान नहीं है ढंग का, सिर्फ मोदी से सिवाय बनेगा तो वही बनेगा।
हाँ, मोदी फैक्टर है क्या? मोदी पसंद है क्या आपको?
हाँ, मोदी पसंद है ना, बिल्कुल बेकार है।
और राहुल गांधी? क्यों?
क्यों बात करने का ढंग नहीं तो फिर क्या है।
अच्छा, और अरविंद केजरीवाल भी आ रहे हैं, कह रहे हैं हम तो haryana के बेटे हैं।
हाँ। केजरीवाल तो अब तो जड़ से छुट के आया है, उसी माहौल में फिर चल पड़ेगा, फिर क्या फायदा है बताओ, क्या फायदा है?
अच्छा, अरे वो बहुत ईमानदार कह रहा है, खुद को बहुत ईमानदार बता रहा है।
नहीं नहीं, कुछ ईमानदार नहीं है। कौन सा इसके घर से पैसा निकलता है ये?
आ जाओ, अच्छा आप बताओ, आप कुछ कह दो haryana चुनाव पे क्या चल रहा है।
मर कह दिया सबने सर एक कीमत है, सब सबने कह दिया एक कीमत है यहाँ पर।
अच्छा, तो रेडियो सुनते रहो, देश, देश और समाज का हाल जानते रहो और अपनी भी चिंता करते रहो। गाने बहुत पसंद है इनको, लेकिन हाँ आप बताइए इस बार किसकी हवा?
जनता पार्टी।
जनता पार्टी। जनता पार्टी है या कोई और पार्टी?
नहीं, जनता पार्टी।
जनता पार्टी है कि मुख्यमंत्री पद की जो है पसंद कौन है, और इसीलिए जरा आप बताइए, खड़े हो जाइए। दोनों पॉलिटिकल पार्टियों में धींगा मुस्ती है, कोई कह रहा है हम लड़ेंगे, कोई कह रहा है हम मुख्यमंत्री बनेंगे, और जब भी, जब भी बात आ रही है तो बड़े नेता विज कह रहे हैं हम बनेंगे और सैनी कह रहे हैं हम रहेंगे। कौन रहेगा और किसको रहना चाहिए haryana में?
देखिए, ये आज़ादी जब से एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को haryana का बना था, उससे लेके आज तक पहली बार ओबीसी का मुख्यमंत्री बना है। और ये तो ऑलरेडी घोषणा हो ही चुकी है। देखो, दावे तो हर कोई करता है, हर किसी की महत्वाकांक्षा होती है सीएम बनने की, लेकिन सरकार का नेतृत्व BJP का नायब सिंह सैनी ही करेंगे। और उन्होंने जो सत्तर पिचहत्तर दिन में जो काम किया है वो बहुत अच्छा काम किया है।
सैनी, सैनी फर्क पड़ेगा?
बिल्कुल बिल्कुल।
आप, आप, आप बताइए, अब बीज बन जाए तो क्या दिक्कत है?
जी दिक्कत तो हमें कुछ भी नहीं है जी, लेकिन सैनी साहब का जो काम करने का तरीका है वो विज साहब से बिल्कुल अलग है। विज साहब अग्रेसिव हैं और बिल्कुल बहुत कठोर फैसले लेते हैं और जनता के हित में फैसले लेते हैं। लेकिन पहली पसंद हमारी नायब सिंह सैनी जी हैं, हमारे बिल की।
ठीक है, ठीक है। अच्छा, कुछ इधर कुछ लोग खड़े हैं, कुछ युवा खड़े हैं, आप ये बताइए क्या करते हैं आप?
हम मजदूरी करते हैं, सब्जी की रेहड़ी लगाते हैं।
रेडी लगाते हैं। अच्छा ये बताइए, आपके मन में, आपके दिल में कौन सी पॉलिटिकल पार्टी है?
BJP है मेरे मन में तो।
आपके भी मन में BJP है?
हाँ जी, बस वैसे ही
क्यों?
कोई वजह तो होगी, कोई वजह तो बताओ।
ये क्या वजह यही है, BJP को वोट देना हमने तो।
अच्छा चलो कुछ पीछे आ जाते हैं, इनसे बात कर लेते हैं। आप भैया बताइए, आपके मन में कौन सी पॉलिटिकल पार्टी है?
भाई BJP है।
क्यों?
भाई मेन तो बात यह है कि देख हमारे जो रिश्तेदार थे, हमारा भाईचारा है, इसमें बिना पीछे नौकरी लागे हैं, ठीक है। नंबर वन बात तो यह है भाई। Congress में भाई नौ रुपये ले लेके हंडिया करते भाई। सीधी भी मैंने एक क्लिप देखी थी, एक क्लिप देखी थी, भले जो पचास पर्ची ले आओगा उसे घर में एक वोट आओगा, या आप यूट्यूब पर देखने मिला रहे होगे। तो भाई सिंपल सी बात है कि मेहनत कर रहे हैं बच्चे, और ये नहीं कि कोई भी एक कास्ट के लग रहे हैं, इसमें सभी जातों के लग रहे हैं। तो मेन चीज़ यह है कि भाई BJP है।
BJP है। देखिए यार, आइए इधर आइए, इधर आइए, इधर आइए। आप बताओ माहौल क्या है?
BJP का।
अरे
और क्या, BJP ने अच्छा काम कर रखा है।
क्या कर दिया, क्या जीवन बदला कुछ दस सालों में आप?
और जीवन तो बदला ही है। पहले क्या था, पहले क्या था, कुछ भी नहीं था। नरे चोर थे, चोर थे। अब आधी रात को कहीं निकल जाओ, तेरी तेरे को कोई खतरा नहीं है। कि, किसी टाइम कि, कुछ भी लेके चल दे, तेरे को कोई खतरा नहीं है। और पहले क्या, पहले क्या था?
नहीं है। देखिए ये भी बहुत सारे मुद्दे हैं, स्थानीय मुद्दे बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। जब हम बात करते हैं पर्ची खर्ची की, ये बड़ा राजनीति में है, क्या है ये पर्ची खर्ची?
ये पर्ची खर्ची ऐसे है जी, 2014 से पहले एक कास्ट बेस के विशेष, एक क्षेत्र विशेष के लोग लगते थे और कई भर्तियां उनके राज की रद्द भी हुई हैं। और 2014 के बाद 36 बिरादरी के लोगों को रोजगार मिला है, सरकारी नौकरियां मिली हैं, जिनके बेचारे की जो बेचारे मजदूरी करते हैं, हैंड टू माउथ वाली पोजीशन है, उनके बच्चे क्लर्क भी लगे हैं, पुलिस में लगे हैं, सब इंस्पेक्टर लगे हैं। और यही सबसे बड़ा कारण है कि एक गरीब आदमी का बच्चा सरकारी नौकरी बिना पैसे के लगा।
बिना पर्ची के पा रहा, बिना खर्ची के पा रहा है। आप ही बताइए, क्या नौकरी बड़ा मुद्दा है haryana का?
बहुत बड़ा मुद्दा है जी, रोजगार से बड़ा मुद्दा तो भाई साहब कोई है ही नहीं। घर में एक बंदा रोजगार लगता है तो दो घर सुधरते हैं, जहाँ उसकी शादी होती है वो भी, जहाँ का वो है वो भी। अब एक बंदे के रोजगार मिलने से कम से कम दस से बीस वोट पैट हो जाते हैं। भाई हमारे बच्चे को रोजगार मिला, हमारी पूरी पीढ़ी सुधर गई, तो हमारा वोट तो वहीं जाएगा जिसने रोजगार दिया।
रोजगार मिला है, ये भी बात है। आप जरा आइए, इधर खड़े हो जाइए। क्या नाम है आपका?
मेरा ठाकुर हरबिंद सिंह।
हाँ, किसका किसका जोर चल रहा है इस बार?
मोदी।
मोदी?
मोदी, घनश्याम ये चले गए, घनश्याम जी।
तो मोदी यहाँ कहाँ से आ गए?
हाँ मोदी आएगा ना, इसको वोट मोदी आएगा, हम तो मोदी को वोट देंगे। और सही बात है, हमारी गली में इतने लड़के गरीब जो बिना पीछे हैं, बिना पर्ची पीछे ले, नौकरी लगे हैं, जिन्हें करने को खाना आटा नहीं था ना, वे नौकरी लगे हैं। नहीं हुड्डा राज में कौन धनगस लग गया भाई, गणगस लग गया, वो लग गया, लेकिन हुड्डा नहीं चाहिए हमने, बिल्कुल नहीं चाहिए हुड्डा, नहीं चाहिए।
हुड्डा नहीं चाहिए।
सैनी साहब चाहिए, सैनी साहब।
सही चाहिए। देखिए मुख्यमंत्री बदला गया था, कुछ इनसे बात करते हैं थोड़े अलग हट करके। भाई बॉडी सॉडी तो बहुत बनाया आपने, इस बार सेहत किसकी सही रहेगी, किस पॉलिटिकल पार्टी की?
से देखो बात कुछ ऐसी है, हमारे वाला एमएलए तो है खत्म बिल्कुल। आज तक यो गौशाला मार्केट का रोड है, यो एक बार थोड़ा जुगाड़ सा कर दिया, वो बारिश आंधी सारा पाट गया। सर्कुलर रोड पर लाइट देख लो, एक बल्ब नहीं चसदा, रात में चौंधे लगा अखा में एक्सीडेंट। ठीक है, तो हमारा एमएलए तो है खत्म, बाकी BJP पार्टी बढ़िया है, गरीब बालका दी नौकरी दी,
मतलब आप ये कह रहे हो कि यहाँ का जो एमएलए है वो काम नहीं किया,
खत्म खत्म, बिल्कुल खत्म।
ये लोग तो कह रहे हैं बहुत काम किया।
इनका करा होगा, हमने तो दिखता कौन काम और खा के पीछे आराम का पैसा था, पी के माल ने सारा ने। ठीक है, आप बालका नौकरी मिली है सीएम की तरफ से, बहुत बढ़िया है BJP, लेकिन हमारा एमएलए है ना उसका काम समझ में कौन आ रहा है। ये ये लाइट देख लो, रात में एक भी कौन जलती पावे, क्या खातर लगा दिखाने खातर दिक्कत ये दुकान पे नहीं दे रही अगला का क्यों। और ये गौशाला मार्केट वाला रोड, सर्कुलर रोड ले लो, बाजार के मेन रोड सब फूटे पड़े हैं, सारा पैसा हजम कट गया पैसा, कट विकास क्या का विकास।
चलो ठीक है, काम नहीं हुआ, वोट किसको जाएगा ये तो पता लगना चाहिए।
तो देखो सीएम का हिसाब किताब देखा तो BJP दी, बाकी बहने का हिसाब किताब देखा तो अलग पार्टी देखा, कोई भी देख ला, जो विकास करेगा उसकी पार्टी।
Congress कह रही है वापस आ रहे हैं।
आ रहे तो Congress ने दे देंगे, हमने तो विकास चाहिए, हमने के कोई नहीं घराली थोड़ी चाहिए है, हमने तो विकास चाहिए है कि भाई जो भी।
तो देखिए अगर इन गली से बात करते हैं तो जाहिर सी बात है कि लोगों की अपनी राय है, लेकिन अगर भारतीय जनता पार्टी लगातार यहां से जीत हासिल करती है तो उसके पीछे लोगों का भरोसा, लोगों का विश्वास साफ-साफ दिखाई देता है। और अमूनन ऐसा नहीं होता कि जहां हम गलियों में जाते हैं, खेतों में जाते हैं, मजदूरों से बात करते हैं, नेताओं से बात करते हैं, आम लोगों से बात करते हैं, उस दौर में जब भारतीय जनता पार्टी के लिए इतना समर्थन और कहीं देखने को नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पर जितने लोगों से बात करो वो ये मानते हैं कि जो यहाँ का प्रत्याशी है, अधिकाधिक लोग यही मानते हैं, वो बहुत ईमानदार हैं, काम करने वाले। हालांकि कुछ लोग ऐसे भी थे जो बता रहे थे कि सड़कों में गड्ढे हैं। तो इन सारी चीज़ों को लेकर के सवाल इस बात का है कि जो haryana की राजनीति है उसमें भिवानी का योगदान क्या BJP के लिए बड़ा होगा, क्योंकि तीन बार लगातार, तो ऐसे में तीसरी बार अगर सत्ता में वापसी होती है कि नहीं होती है, ये सारे सवाल तो अपनी जगह हैं। लेकिन haryana की राजनीति में किसान, पहलवान, जवान के अलावा जो सड़कें हैं, सड़कों को लेकर के जो बातें हैं और विकास को लेकर के बातें हैं, लेकिन इसके अलावा नौकरी, नौकरी एक ऐसी समस्या है जिसको लेकर के पूरे haryana में चर्चा है। और यहाँ जब हम बात करते हैं तो आम लोगों को मानना है कि यहाँ लोगों को नौकरी मिली है। और जाहिर सी बात है कि इस दौर में फिर कहीं चलेंगे किसी और चाय की टपरी पर और फिर वहीं से हम आपके पास आएंगे, दिखाएंगे haryana का मिजाज। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Bharat Express.